ओम शांति। कलयुग की दुनिया में हमने अपना टाइम, मनी और एनर्जी वेस्ट किया। संगम पर बाप आकर हमें अपना समय आबाद करने की युक्ति बताते हैं और वो है याद। तो आइए रिवाइज़ करते हैं आज के 8 अक्टूबर 2024 के मधुर महावाक्यों को। एक बाप की याद में रहने से क्या फ़ायदे होंगे? बुद्धि रिफाइन बनेगी, आत्मा स्वच्छ बनती जाएगी। वर्तमान समय मनुष्य अपना टाइम व मनी वेस्ट कैसे कर रहे हैं? जब कोई शरीर छोड़ता है तो उनके पीछे बहुत पैसा आदि खर्च करते हैं। पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर की नॉलेज में मुख्य बात क्या है? सतयुग से लेकर त्रेता अंत तक क्या हुआ? बेहद की समझानी, बेहद की बेसमझी क्या है? देवी देवताओं को लाखों वर्ष पहले ले जाना। कलयुगी मनुष्य क्या क्या वेस्ट कर रहे हैं? Money, time, energy. योग के साथ क्या ज़रूरी है? नॉलेज। सबसे बड़ा जगत का गुरु कौन है? एक बाप। ज्ञान विज्ञान क्या है? सुखधाम, शांतिधाम। सर्विस का आधार क्या है? ज्ञान उठाना। गुटखा खाने वाले क्या करते हैं? नुकसान करते, डिससर्विस करते। दिल तख्त नशीन कौन बनते हैं? जो सभी सब्जेक्ट्स में बाप के दिल पसंद हैं। शिव बाबा हमें क्या समझाते हैं? आबू की महिमा। ये राजधानी स्थापन हो रही है, ये इंद्रप्रस्थ है। शिव बाबा ज्ञान वर्षा करते हैं। ये आसुरी दुनिया है, अभी दैवी दुनिया बनती है। जो अपनी पूजा करवाते हुए पूज्य कैसे कहला सकते? कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा नहीं है। श्री कृष्ण गौएं नहीं चराता, हठयोग से कोई प्राप्ति नहीं होती, सतयुग में कोई किचड़ा नहीं होता, सतयुग में कथा की कोई बात नहीं होती, आदि देव की पत्थर की मूर्ति एक्यूरेट नहीं है। मनुष्य किन बातों को नहीं जानते हैं? शांति का अर्थ, ज्ञान विज्ञान भवन के नाम का अर्थ, जिनकी पूजा करते हुए कब और कैसे आते, एक बेहद का बाप सतगुरु सबकी सदगति करते, दिलवाड़ा मंदिर में जिनकी मूर्तियां हैं उन्हें कौन पढ़ाता? क्या होने से क्या होता है? विकारी बनने से पत्थर बुद्धि हो जाते, बाप की अवज्ञा करने से पत्थर बन पड़ते, ज्ञान में चल विकार में गिरने से ज्ञान बह जाता, विकारी को बाप के पास लाने से ब्राह्मणी पर दोष पड़ता।
किसको क्या कहा जाता है? शिव बाबा को गुड़, पांच तत्वों की पूजा को भूत पूजा, पूरी उंगली देने वाले को सर्विसेबल, जिसके दिल में अनहद गीत बजता रहे, मैं बाबा का बाबा मेरा, उसे दिलरुबा, आदि से अंत तक चारों सब्जेक्ट्स में अच्छे मार्क्स लेने वाले को पास विद ऑनर। हमें क्या नहीं करना है? अहंकार में नहीं आना, डिससर्विस नहीं करना, कभी भी विघ्न रूप नहीं बनना, किसी विकारी को ऊंचे से ऊंचे बाप के पास नहीं लाना। हमें किन बातों की धारणा करनी है? पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान देना, बाप जो समझाते हैं उसे उगारना, अपरम अपार सुख पाने का पुरुषार्थ करना, बाप की सर्विस में अपना जीवन सफल करना, बाप से जो मिला है उस पर विचार सागर मंथन करना, विश्व की बादशाही देने वाले बाप का बहुत बहुत रिगार्ड रखना। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। बाप हमें ऊंचे से ऊंची पढ़ाई पढ़ा रहे हैं, तो ऐसे बाप का भी रिगार्ड रखना है और पढ़ाई पर भी अटेंशन देना है और बाप की सर्विस में रहकर अपने समय को सफल करना है। ओम शांति।